नमस्कार, अब हम लोग समझने की कोशिश करेंगे कंडक्टिविटी के बजाय मोलर कंडक्टिविटी का कॉन्सेप्ट लाने से हमें फायदा क्या हुआ और मोलर कंडक्टिविटी का क्या प्रैक्टिकल एप्लीकेशन है, उसे आगे चल करके कोलराउश ने किस तरीके से और मॉडिफाई किया और उससे क्या-क्या कंक्लूजन निकाला, उन सारी चीजों पर हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, केमिस्ट्री के डिफरेंट ब्रांचेस एक दूसरे के साथ इंटरकनेक्टेड हैं और इसी वजह से अगर एक ब्रांच को, एक टॉपिक को, एक यूनिट को अगर आपने अच्छे तरीके से समझ लिया है तो उसकी मदद से दूसरे यूनिट को कोरिलेट करने में आसानी होगी और कॉम्पिटिटिव लेवल पर उसी कनेक्शन को आपने अच्छे तरीके से अगर समझ लिया है तो अच्छे क्वेश्चंस को सॉल्व करने में आपको ज्यादा मुश्किल नहीं होगा। मेरे कहने का मतलब क्या है, उस चीज को यहां पर समझाने के लिए मैं सबसे पहले आपको बताऊंगा मोल कॉन्सेप्ट का एप्लीकेशन। उसके बाद मैं जब इस यूनिट में आगे बढ़ूंगा तो यह समझाने का प्रयास करूंगा आखिर केमिकल इक्विलिब्रियम के फार्मूले, कोलराउश लॉ या फिर मोलर कंडक्टिविटी के इंटरकनेक्शन से कैसे लिंक्ड हैं, इन सारी चीजों पर कैसे बात होगी, उन सारी चीजों पर फोकस करेंगे और पूरा का पूरा अटेंशन एटॉमिक, आयनिक, मॉलिक्यूलर और पार्टिकल के लेवल पर होगा। आप बात समझ पा रहे हैं मैं कहना क्या चाहता हूं? मैं आपको पूरा का पूरा कोशिश करूंगा आप उस इवेंट को एक्चुअल में होता हुआ फील करें, अपने मन की आंखों से फील करें। और एक बात ध्यान रखिएगा, कभी भी केमिस्ट्री बोरिंग नहीं हो सकती अगर आपने एटॉमिक, पार्टिकल या फिर आयनिक या मॉलिक्यूलर लेवल पर उन सारी चीजों को इमेजिन करना शुरू कर दिया। कितने भी टफ क्वेश्चन हो, बिल्कुल भी मुश्किल नहीं हो। जैसे मैं यहीं पर आपको बताने की कोशिश करूंगा एवोगैड्रो के उस इंपॉर्टेंस को। एवोगैड्रो ने क्या बताया था, एवोगैड्रो का कंट्रीब्यूशन क्या रहा है, आप जानते हैं ना। एवोगैड्रो नंबर जिसे हम कहते हैं उसका मतलब क्या होता है, वो एक यूनिक नंबर के बारे में आइडिया देता है। उस यूनिक नंबर का क्या कंट्रीब्यूशन था, उससे हमें क्या पता चलता है। आप जानते हैं पूरी की पूरी केमिस्ट्री में अगर स्टैंडर्ड कंडीशन में कहा जाता है 22.4 लीटर कोई वॉल्यूम घेर रहा है तो आप उस वॉल्यूम के भीतर कितना पार्टिकल हो सकता है उसका आइडिया ले सकते हैं। आपने मोल कॉन्सेप्ट के यूनिट में इन सारी चीजों का स्टडी कर रखा है, आपको याद है ना, हमने इस चीज के बारे में बहुत पहले ही पढ़ रखा है। अगर कहीं 22.4 लीटर वॉल्यूम हमारे पास दिखाया जा रहा हो, बताया जा रहा हो, स्टैंडर्ड कंडीशन में इस तरीके की इंफॉर्मेशन दी गई हो, तो उसके भीतर कितने पार्टिकल्स हो सकते हैं उसका इमेजिनेशन एवोगैड्रो ने बहुत पहले ही करके बताया। और जब कभी भी साइंस में हम बात करते हैं तो नेचर के उस यूनिफिकेशन तक जाने की कोशिश करते हैं। आप जानते हैं ना, 22.4 लीटर अगर स्टैंडर्ड कंडीशन में वॉल्यूम होगा, कोई भी हो, तो कितना पार्टिकल्स लेगा, अनुमान है ना। उस नंबर को एक बार यहां लिख करके देखने की कोशिश करिए, 6.023 into ten to the power 23 उतने मॉलिक्यूल्स, पार्टिकल, एटम्स हो सकते हैं अगर यहां पर स्टैंडर्ड कंडीशन में 22.4 लीटर वॉल्यूम लिया गया होगा। इस बड़े से इंफॉर्मेशन आप समझ सकते हैं ना, सबके लिए यह बात कहा गया अगर इतना वॉल्यूम स्टैंडर्ड कंडीशन में लिया गया तो इतना पार्टिकल्स होगा। कितनी बड़ी यूनिफिकेशन का कॉन्सेप्ट एवोगैड्रो ने दिया था, इस चीज को आप फील करिए। उस व्यक्ति ने कितनी बड़ी बात कही होगी कि कार्बन का 12 ग्राम, कार्बन डाइऑक्साइड का 44 ग्राम, इस तरीके की बात, ऑक्सीजन गैस का 32 ग्राम कितना पार्टिकल्स लेता है, अनुमान है ना। उस लेवल पर जब तक आप उस एसेंस को फील नहीं कर पाएंगे तब तक आप केमिस्ट्री समझ नहीं पाएंगे। और ये सारी चीजें आपको मदद करेंगे यह समझाने में मोलर कंडक्टिविटी में हम पार्टिकल्स के लेवल पर क्यों बात करते हैं और मोलर कंडक्टिविटी कंडक्टिविटी की बजाय ज्यादा बेहतर क्यों है, इस बारे में तभी आप अनुमान लगा पाएंगे जब इस एसेंस को फील कर पाएंगे, इस वॉल्यूम के इंपॉर्टेंस को समझ पाएंगे। उन्होंने कहा क्या था एवोगैड्रो के उस इंपॉर्टेंस को एक बार फिर से रिकॉल करने का प्रयास करिए और अपने मन से उसके क्रेडिट को समझने की कोशिश करिए कि उसने, उन्होंने कहा 12 ग्राम कार्बन या फिर 16 ग्राम ऑक्सीजन एटम, यहां पर आप समझ रहे हैं एटॉमिक लेवल पर मैं बोल रहा हूं। इसी तरीके से 44 ग्राम CO2, 32 gram oxygen gas molecule, इन सभी के भीतर एक कॉमन नंबर ऑफ एटम्स या मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट होंगे। उस यूनिफिकेशन, उस नंबर की वैल्यू आप जानते हैं, लेकिन मैं चाहता हूं आप उसे फील करें कितना बड़ा उन्होंने यूनिफिकेशन, कितना बड़ा उन्होंने कंट्रीब्यूशन केमिस्ट्री के लिए दिया और यह समझाने का उन्होंने प्रयास किया जो हम समझ नहीं पाते हैं कि केमिस्ट्री को अगर सीखना है तो आप पार्टिकल्स के लेवल पर इमेजिन करिए। ये पार्टिकल, आप इसको मत देखिए, आप कभी भी इसको मत देखिए, आप कभी भी इसे मत देखिए। आप जब भी सोचिए तो इसकी जगह पर इसे देखिए, इसकी जगह पर इसे देखिए, इसकी जगह पर इसे देखिए, 32 की जगह पर भी आप इतने पार्टिकल्स, इतने मॉलिक्यूल्स की कल्पना कीजिए। मेरे इस बात को कहने का मतलब क्या है, अब मैं आपको समझाता हूं। एक्चुअल में क्या हुआ, कंडक्टिविटी से ज्यादा बेहतर मोलर कंडक्टिविटी था, क्योंकि मोलर कंडक्टिविटी के कॉन्सेप्ट में हम पार्टिकल्स के लेवल पर जाकर के बात कर सकते हैं। मेरे कहने का मतलब क्या है, पार्टिकल्स के लेवल पर जाकर के बात कर सकते हैं मोलर कंडक्टिविटी में, क्या है इसका मतलब, चलिए मैं बताता हूं आपको। मैंने पहले ही बता रखा है, यहां पर पिछले लेक्चर में इस पर डिस्कस हो चुका है। R kappa is equal to L by A, इस बारे में मैंने आपको बता रखा है और यह भी समझाया था। ये अगर कप्पा को आप याद करना चाहें तो राकेश कुमार के नाम से आप याद कर सकते हैं, कप्पा के इस तरीके से आप याद कर सकते हैं। कप्पा क्या है, कंडक्टिविटी है, आप जानते हैं ना, कंडक्टिविटी है। और इसे आप कैसे फार्मूले के हिसाब से, तमाम किताबों, मेरी किताब में भी यह बात लिखी हुई है, अगर आप इसे कंडक्टिविटी कहते हैं तो कंडक्टिविटी को कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, कैसे आप इसका डेफिनेशन बना सकते हैं, उसको एक बार देखने की कोशिश करिए। इसके लिए हम यहां पर आर को दूसरे साइड में लेकर के जाएंगे और kappa is equal to one upon R L by A की बात कह सकते हैं। यहीं पर थोड़ा इसे मॉडिफाई करते हैं और एक कंडक्टिविटी सेल बनाने की कोशिश करते हैं। सारी चीजें डेफिनेशन क्यों बनाई जाती हैं वो सब कुछ आपको समझ में आ जाएगा। ये सारी जो फंडामेंटल्स हैं वो क्लियर हो जाएंगे। यहां प्लेट का एरिया हमने लिया ए, आप इस तरीके से इसे कल्पना करें, प्लेट का एरिया कितना है, ए है, और प्लेट्स के बीच का सेपरेशन कितना है, एल है, और इसके भीतर कोई इलेक्ट्रोलाइट डाला गया है। आप समझ सकते हैं ना, यहां पर कोई इलेक्ट्रोलाइट डाला गया है। इस इलेक्ट्रोलाइट के भीतर आयोनाइज्ड इलेक्ट्रोलाइट्स होंगे, ऐसा आप अनुमान लगा सकते हैं। तो यहां पर आयोनाइज्ड कैटायन एनायन होंगे जो अपने रिस्पेक्टिव इलेक्ट्रोड्स पर जाने का प्रयास करेंगे। मान लीजिए रेड से मैंने कैटायन दिखाने का प्रयास किया तो ग्रीन से मैं एनायन को दिखाने का प्रयास कर रहा हूं, और ये इलेक्ट्रोलाइट्स अपने रिस्पेक्टिव इलेक्ट्रोड्स की ओर जाने का प्रयास करेंगे और उसके द्वारा आप कंडक्टेंस के बारे में अनुमान लगा सकते हैं। कंडक्टेंस नाम बहुत सारा कंफ्यूजन क्रिएट करता है। कंडक्टेंस, कंडक्टिविटी, मोलर कंडक्टिविटी, ये सारे टर्म्स में इतने सारे डिफरेंसेस, इतने सारे नाम की सिमिलरिटी क्या कह रही है, उसको मैं आपको बताने का प्रयास करता हूं। फार्मूले को आप देखिए, जब तक आप बेसिक नहीं याद रखेंगे आप बिल्कुल केमिस्ट्री सीख नहीं सकते हैं। और मेरा इतना ऊर्जा यहां लगाने का मकसद यही है कि आप फंडामेंटल सीख सकें। यहां देखिए वन बाई आर ये किसको दर्शाता है, आप जानते हैं ये कंडक्टेंस को दर्शाता है। रेसिस्टेंस का वन अपान रेजिस्टेंस क्या होता है, यह कंडक्टेंस होता है। तो कंडक्टेंस वन अपान आर को कह सकते हैं। और ये एल है, ये ए है। इसका मतलब यह है कि हम यहां पर जो बात कर रहे हैं इस लेंथ के सेपरेशन और एरिया के बीच में डाले गए इलेक्ट्रोलाइट्स के बारे में बात कर रहे हैं। इसका मतलब यह हुआ कि अगर हम चाहें तो इसे कह सकते हैं इस वॉल्यूम के भीतर कंडक्टेंस के बारे में हम बात कर रहे हैं। क्या आप मेरी बात समझ पा रहे हैं? अगर ये एल सेपरेशन और एरिया के बीच में इलेक्ट्रोलाइट्स डाल करके उसके कंडक्टेंस के बारे में बात कर रहे हैं, इसका मतलब यह है कि हम कह सकते हैं किसी दिए गए यूनिट वॉल्यूम में, बात समझ में आ रहा ना, यहां पर किसी दिए गए यूनिट वॉल्यूम के भीतर चूंकि हमने एल बाई ए की बात कर लिया, इसका मतलब यह है कि ये वॉल्यूम के बारे में कहा जा सकता है। और अगर ऐसा आपने सोच लिया one upon R L by A अगर आपने सोच लिया तो आप कह सकते हैं यूनिट वॉल्यूम का कंडक्टेंस कपा होता है। यहां पर इसको इतने वैल्यू को वॉल्यूम कह दिया जाए तो आप यूं कह सकते हैं ना कि यूनिट वॉल्यूम का कंडक्टेंस कंडक्टिविटी होता है। बात समझ पा रहा ना, इस यूनिट वॉल्यूम का कंडक्टेंस, इस दिए गए वॉल्यूम जिसको मैं यूनिट वॉल्यूम कह रहा हूं उसके कंडक्टेंस को कंडक्टिविटी कहा जा सकता है, ऐसा आप अनुमान लगा सकते हैं। और यही डेफिनेशन भी होता है। इसमें कंडक्टिविटी में जब हम बात करते हैं, देख पा रहे हैं आप यहां पर इमेज में देखिए जो हमने ड्रॉ किया है, कंडक्टिविटी में जब हम बात करते हैं तो हम बात करते हैं किसी वॉल्यूम की, और यहां पर पार्टिकल पर फोकस कम होता है। पार्टिकल्स के नंबर, आयंस पर जब हम फोकस करते हैं तो मोलर कंडक्टिविटी पर बात करने की जरूरत होती है। क्या है इस बात का कहने का मतलब, उस चीज को मैं यहां पर एक बार अगले इमेज में दिखाने की कोशिश करूंगा। यहीं पर थोड़ा सा मॉडिफाई करते हैं चीजों को और आप फार्मूला दोबारा लिखने की कोशिश करिए, तब ये सारी चीजें समझ में आएंगी। यहां पर देखिए हम कहते हैं molar conductivity is equal to kappa by molarity कहते हैं, और इस फार्मूले को अब हम एक्सपेंड करने की कोशिश करेंगे। आप यहीं पर देखिए कप्पा, कप्पा में मैंने आपको कहा कि ये वॉल्यूम के बारे में इशारा करता है, लेकिन आप मोलैरिटी को भी देखिए तो आप समझ पाएंगे यहां पर क्या है, कप्पा है जो किसी वॉल्यूम के साथ कनेक्टेड है, आप समझ पा रहे हैं ना। और यहीं पर आप मोलैरिटी के बारे में जब बात करते हैं तो ये क्या है, मोल्स डिवाइडेड बाय वॉल्यूम की बात करते हैं, और यहां पर ये भी वॉल्यूम से रिलेटेड है, ये भी वॉल्यूम से रिलेटेड है मोलैरिटी के फैक्टर में भी। तो इसका मतलब ये है कि ये दोनों ही चीजें नलीफाई हो जाती हैं, आप समझ रहे हैं ना। इसका मतलब ये है कि अगर आप मोलर कंडक्टिविटी की बात कर रहे हैं तो उसमें आप मोल्स पर ज्यादा से ज्यादा फोकस करते हैं। मोलर कंडक्टिविटी में हमारा मेन फोकस मोल्स पर होता है, यानी पार्टिकल्स के नंबर पर ज्यादा से ज्यादा फोकस होता है, और इसी वजह से जहां पर कप्पा, इतना बस मैं याद कराने के लिए नहीं, आपको फील कराने के लिए, जहां कप्पा में आप ज्यादा से ज्यादा फोकस कर रहे थे वॉल्यूम पर, लेकिन जब आप मोलर कंडक्टिविटी की बात करते हैं तो मोलैरिटी में भी वॉल्यूम का फैक्टर होता है और कप्पा में भी वॉल्यूम का एक फैक्टर होता है, दोनों नलीफाई हो जाते हैं। इसका मतलब यह है कि आप यूं कह सकते हैं वन मोल या मोलर कोई क्वांटिटी है, मोल्स के टर्म्स में कोई क्वांटिटी है, उसके कंडक्टेंस के लेवल पर आप मोलर कंडक्टिविटी की बात करते हैं। जैसे आप ऊपर देखिए ना, मैंने यहां पर क्या कहा था, मैंने कहा था कप्पा के लिए मैंने ये चीज समझाने का प्रयास किया था, कप्पा कंडक्टेंस है किसी यूनिट वॉल्यूम का, कह सकते हैं ना, कंडक्टेंस, कंडक्टिविटी, रेसिस्टेंस का उल्टा कंडक्टेंस, रेसिस्टिविटी का उल्टा कंडक्टिविटी, याद रखिएगा वो बात भूलना नहीं है। तो वहां पर कंडक्टेंस देखिए, conductance of unit volume is conductivity, और मैंने मोलर कंडक्टिविटी के लिए कहा कंडक्टिविटी डिवाइडेड बाय मोलैरिटी, और यह भी कहा कंडक्टिविटी वॉल्यूम के फैक्टर को लेकर के चलता है, मोलैरिटी भी वॉल्यूम के फैक्टर को लेकर के चलता है, नलीफाई होंगे, मोलर कंडक्टिविटी सीधे मोल्स के बारे में आइडिया देगा, मोल्स पार्टिकल्स के बारे में आइडिया देते हैं। इस बात को कहने का मतलब क्या है और इसका प्रैक्टिकल एप्लीकेशन क्या है? इसका प्रैक्टिकल एप्लीकेशन है क्योंकि आप जब कभी भी बात करते हैं तो इलेक्ट्रोलाइट्स के नंबर पर अगर फोकस करके बात कर रहे हैं तो ज्यादा अच्छी क्वांटिटी होगी, और यही वजह है कि मोलर कंडक्टिविटी कंडक्टिविटी के कंपैरिजन में ज्यादा अच्छी होती है, क्योंकि यहां पर आप मोल्स पर फोकस करते हैं और मोल्स, मैंने आपको कहा ना एवोगैड्रो का वो कंट्रीब्यूशन, ये सीधे न सीधे इलेक्ट्रोलाइट्स या आयंस के बारे में आइडिया देगा, कितने मोल्स डिसॉल्व किए गए, कितने आयंस प्रोड्यूस हुए होंगे, इसके बारे में आइडिया देता है। इसी वजह से मोलर कंडक्टिविटी कंडक्टिविटी के बजाय ज्यादा बेहतर माना गया। अब यहां पर यह चीज समझने की कोशिश करेंगे कि आगे जो भी हमें कैलकुलेशन करना है वो मोलर कंडक्टिविटी पर करना है, तो कैसे हम करेंगे उन सारी चीजों को देखने की कोशिश करते हैं, और डाइल्यूशन से कंडक्टिविटी पर क्या फर्क पड़ेगा, मोलर कंडक्टिविटी पर क्या फर्क पड़ेगा, उन सारी चीजों को समझने की कोशिश करेंगे। अगर कोई स्ट्रांग इलेक्ट्रोलाइट है, वीक इलेक्ट्रोलाइट है, तो क्या चीजें होती हैं, किस तरीके से हाइड्रेशन शेल बनता है, उन सारी चीजों का जो इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री का कॉन्सेप्ट है वो भी यहीं पर अप्लाई होगा। आपको यह बताया गया ना कि जब वाटर में कोई चीज डिसॉल्व की जाती है, आप देखने की कोशिश करें, मैं वो भी चीज जल्दी जल्दी आपको यहां पर बताने का प्रयास करूंगा। जब कोई चीज वाटर में डिसॉल्व की जाती है तो क्या-क्या उसमें घटनाएं होती हैं उसको देखें। यहां पर एक कल्पना करते हैं, देखने की कोशिश करते हैं, सोडियम आयन क्लोराइड आयन का एग्जाम्पल लेकर के। ये सोडियम आयन हमने बनाया और इसी के बगल में क्लोराइड आयन लेते हैं। आप जानते हैं ये केमिस्ट्री का वाटर में डिसॉल्व होने की घटनाएं इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में आप पढ़ते आए हैं। ये है सोडियम आयन और ये है क्लोराइड आयन। जब आप इसको वाटर में डिसॉल्व करते हैं तो उस दौरान वाटर का डाइपोल इनके चारों ओर आकर के इकट्ठा हो जाता है। आप जानते हैं ये सारी चीज़ें पहले से आप पढ़े हुए होंगे, हमारी किताब में भी इसे बहुत इसी तरीके से एटॉमिक लेवल पर समझाने का प्रयास किया गया है। अगर आप इस तरीके से जानने की कोशिश करेंगे, उस इवेंट को पूरे के पूरे मॉलिक्यूलर लेवल पर देखने की कोशिश करेंगे, तभी समझ पाना आसान हो जाता है। और आप जानते हैं वाटर डाइपोल के दो पोल होते हैं, एक H plus दूसरा OH माइनस। तो यहाँ पर H plus OH माइनस को देखने की कोशिश करिए, ये है H plus और दूसरा होगा OH माइनस। आप जानते हैं यहाँ पर OH माइनस वाला जो सिरा होगा, ये जो OH माइनस वाला टर्मिनल है वो H सोडियम आयन को अट्रैक्ट करेगा। ये सारी चीजें आपकी जानकारी में है। इस ये वाला पोल इसके करीब होगा और इसकी वजह से एक नया अट्रैक्शन सोडियम आयन के चारों ओर लगने लगेगा। इसी तरीके से क्लोराइड आयन के लिए भी आप कल्पना कर सकते हैं। क्लोराइड आयन के लिए इससे अपोजिट आपको सोचना होगा। क्लोराइड आयन के चारों ओर कौन जाकर के घेरेंगे, उसे घेरते हैं वाटर डाइपोल का H प्लस आयन। इस तरीके से आप अनुमान लगा सकते हैं ना। इस तरीके का कल्पना करिए हाइड्रेशन सेल में वाटर डाइपोल का कौन सा छोर, कौन सा पोल जाकर के अट्रैक्ट कर रहा होगा, इसको देखने की कोशिश करिए। और यहां पर H plus ion, H plus ion, H plus ion, H plus ion chloride ion वाले छोर को अट्रैक्ट करेंगे। OH माइनस आयन वाला जो इसका हिस्सा होगा वो इससे दूर रहेगा। आप इस चीज के बारे में सोच सकते हैं ना, यहां पर ये दूर होगा। तो अब एक नया अट्रैक्शन इनके चारों ओर लग रहा है, इस तरीके का आप प्रैक्टिकली इमेजिन कर सकते हैं। और इसकी वजह से ओरिजिनली जो सोडियम और क्लोराइड आयन के बीच में लगने वाला अट्रैक्शन था वो ब्रेक हो जाएगा। ब्रेक हो जाएगा क्या मतलब, ये दोनों एक दूसरे से अलग हो जाएंगे और पानी में डालते ही ये घटनाएं होने लगती हैं। अगर स्ट्रांग इलेक्ट्रोलाइट है तो वो पानी में डालते तुरंत आयोनाइज होता है, तुरंत वो घुल जाता है, तुरंत एक दूसरे से अलग हो जाता है, डिसोसिएट हो जाता है। लेकिन अगर ये एसिटिक एसिड होता है जिसमें कोवैलेंट कैरेक्टर होगा, कोवैलेंट कैरेक्टर होगा तो क्या वो आसानी से घुल पाएगा? नहीं घुल पाएगा। वहां पर ज्यादा डाइल्यूट करने की जरूरत पड़ती है। ज्यादा डाइल्यूट करने की जरूरत पड़ती है मतलब क्या है, ज्यादा डाइल्यूट करने का मतलब यह है कि पानी ज्यादा डालना पड़ेगा। ज्यादा पानी डालने का मतलब क्या है, वहां पर वाटर के डाइपोल का इस तरीके से अट्रैक्शन ज्यादा कराना पड़ेगा। आप समझ पा रहे हैं ना। अगर इसी को मैं एसिटिक एसिड के लिए कहता तो क्या-क्या चीजें मैं आपको समझाने का प्रयास करता, यहीं पर देखने की कोशिश करते हैं। ये एसिटिक एसिड के लिए यही बात अगर कही जाती तो क्या-क्या इसमें चेंजेस होते हैं, चलिए देखते हैं। यहां पर इसको एसिटिक एसिड बना लेते हैं और देखने की कोशिश करते हैं एसिटिक एसिड क्या यहां पर हाइड्रेशन के इवेंट्स के दौरान डिफरेंट काम करेगा। तो आप जानते हैं ये हमने बना लिया एसीटेट आयन और H प्लस आयन। तो यहां H प्लस आयन और एसीटेट आयन को दर्शाने के दौरान ये ऐसे देखा जा सकता है। इधर एसीटेट आयन है और दूसरे साइड में H प्लस आयन है। थोड़ा H प्लस आयन छोटा होगा, आप साइज थोड़ा बड़ा हो गया, कल्पना आप करिए, इमेजिन करिए। यहां पर इनके बीच में कोवैलेंट बॉन्ड होता है। कोवैलेंट बॉन्ड के पाए जाने की वजह से आप समझ सकते हैं ना इनके बीच में कैसा बॉन्ड होगा, कोवैलेंट बॉन्ड पाया जाता है और कोवैलेंट बॉन्ड की प्रेजेंस की वजह से ये बहुत अच्छे तरीके से अपने बॉन्ड को तुरंत तोड़ नहीं पाते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि इनको, इनके बॉन्ड्स को ब्रेक करने के लिए ज्यादा वाटर के मॉलिक्यूल्स के द्वारा इनको अट्रैक्ट कराने की जरूरत पड़ेगी। क्यों? क्योंकि ये अपने ओरिजिनल जो कोवेलेंट बॉन्ड्स है उसको ब्रेक नहीं करना चाहते, इसलिए वाटर के ज्यादा से ज्यादा मॉलिक्यूल जब इसके करीब पहुंचेंगे तभी जाकर के ये अपने कोवेलेंट बॉन्ड के अट्रैक्शन को तोड़ेगा, क्योंकि ये आयनिक कंपाउंड जैसा एग्जाम्पल नहीं है, इसलिए वाटर के ज्यादा से ज्यादा मॉलिक्यूल जब यहां पर पहुंचते हैं तभी ये टूट पाता है। कहने का मतलब यह है कि आयोनाइज होने की घटना डाइल्यूशन के दौरान होती है। अब इस बात का मतलब क्या है, चलिए देखते हैं अगले लेवल पर और ये समझने की कोशिश करते हैं डाइल्यूशन की वजह से मोलर कंडक्टिविटी पर क्या फर्क पड़ेगा। तो मोलर कंडक्टिविटी कैसे कंसंट्रेशन के साथ वेरी करती है? तो जब कभी भी मोलर कंडक्टिविटी की बात करते हैं तो इसमें आयंस कितने तेजी से मूव कर रहे हैं उसकी बात करते हैं। आप समझ सकते हैं ना कि अगर डाइल्यूशन कर रहे हैं, इस इमेज में देखें, अगर आप डाइल्यूशन करेंगे तो आयंस जल्दी बनेंगे, तो डाइल्यूशन से मोलर कंडक्टिविटी बढ़ेगा। वहीं कंसंट्रेट करने पर आप समझ सकते हैं ना, पानी कम हो जाएगा, एसिटेट एसिटिक एसिड बढ़ जाएगा, एसिटिक एसिड बढ़ जाएगा, पानी कम हो जाएगा। इसका मतलब क्या है, मोलर कंडक्टिविटी घट जाएगा। यही चीज है कि कंसंट्रेशन बढ़ाने से मोलर कंडक्टिविटी घटती है, कंसंट्रेशन घटाने से, डाइल्यूशन बढ़ाने से मोलर कंडक्टिविटी की वैल्यू बढ़ती है। आप इस चीज को यहां पर देखें तो मोलर कंडक्टिविटी किसी भी इलेक्ट्रोलाइट की घटेगी कब, जब आप सोल्यूशन का कंसंट्रेशन बढ़ाते जाएंगे। और इस चीज को अभी मैं दिखाने का प्रयास करूंगा एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के और वीक इलेक्ट्रोलाइट के एग्जाम्पल के द्वारा। KCl स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट का एग्जाम्पल होगा और एसिटिक एसिड वीक इलेक्ट्रोलाइट का एग्जाम्पल होगा, जो हमारी किताब में दिए गए इमेज में समझाने की कोशिश किया गया है। तो उस चीज को एक बार ड्रॉ करते हैं, बनाने की कोशिश करते हैं किस तरीके से आपको इसे समझने में मदद मिलेगी। तो यहां पर ग्राफ ग्राफिकल स्टडी है, जिसके बाद हमें बहुत सारी चीजों के बारे में कंक्लूजन मिल जाता है। आप देखें तो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट जो होते हैं उनके जैसे जैसे आप कंसंट्रेशन बढ़ाते जाएंगे उनके लिए मोलर कंडक्टिविटी की वैल्यू, यहां पर हम इस साइड में लैम्डा एम की वैल्यू ले रहे हैं और यहां पर कंसंट्रेशन की वैल्यू है, concentration to the power half की value means under root concentration के साथ रिलेशनशिप बनाया गया है। ये KCl के एग्जांपल में देखा गया है, जैसे जैसे आप कंसंट्रेशन बढ़ाते जाएंगे KCl की वैल्यू घटती जाएगी। इसी तरीके से आप एसिटिक एसिड के एग्जाम्पल को अपनी किताब में देखेंगे, हमारी किताब में लिखा हुआ है, जैसे जैसे आप ऊपर से चलें तो जैसे जैसे आप कंसंट्रेशन बढ़ाते जाएंगे वैसे वैसे एसिटिक एसिड के मोलर कंडक्टिविटी की वैल्यू घटती जाती है। अब यहां पर इसके अपोजिट भी कह सकते हैं। अपोजिट कहने का मतलब क्या है, जैसे जैसे आप डाइल्यूशन बढ़ाते जाएंगे, आप देखिए कंसंट्रेशन कम करते जाएंगे, मोलर कंडक्टिविटी की वैल्यू बढ़ती जाएगी। आप समझ सकते हैं ना, कंसंट्रेशन कम कर रहे हैं, कंसंट्रेशन कम कर रहे हैं तो मोलर कंडक्टिविटी की वैल्यू बढ़ रही है। ऐसा आप देख सकते हैं, जब इस ओर आप चलते जाएंगे तो मोलर कंडक्टिविटी की वैल्यू बढ़ रही है, इस बारे में अनुमान लगाया जा सकता है। और इस तरीके की स्टडी करने के दौरान आप एक चीज देख सकते हैं, मैक्सिमम वैल्यू स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के मोलर कंडक्टिविटी की पता की जा सकती है इस ग्राफ के द्वारा। यहीं पर देखिए, आप यहां पर कह सकते हैं कि जब इसका मैक्सिमम वैल्यू पता करना हो तो आप उसके बारे में अनुमान लगा सकते हैं स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के लिए। लेकिन अगर ये वीक इलेक्ट्रोलाइट ब्लू कलर से जिसे दर्शाया गया है उसके highest value of molar conductivity के बारे में अनुमान लगा पाना पॉसिबल नहीं है। यहां पर देखिए कभी भी ये लाइन टच नहीं कर रही, इसका मैक्सिमम वैल्यू कितना होगा एसिटिक एसिड के लिए वो पता कर पाना मुश्किल होता। और आगे कोलराउश ने इसी बात को ऑब्जर्व करते हुए अपना एक लॉ दिया था। खैर, अगर हम आमतौर पर जो ऑब्जर्वेशन करते हैं उसमें कंसंट्रेशन के साथ कैसे वैल्यूज चेंज होती हैं, कंसंट्रेशन के साथ मोलर कंडक्टिविटी की वैल्यूज का वेरिएशन यहां पर एक सिंपल फार्मूला और उसके रिलेशनशिप के साथ दर्शाने का NCERT और हमारी किताब में भी वही चीज समझाने का प्रयास किया गया है। तो वो रिलेशनशिप अगर आप देखेंगे तो मैं उसके बारे में अपनी किताब में समझाया है। लैम्डा एम किसी दिए गए कंसंट्रेशन पर is equal to lambda M maximum value, इसको इनफाइनाइट डाइल्यूशन कह सकते हैं या मैक्सिमम वैल्यू नॉट भी लिखा हुआ मिल सकता है, minus A under root C. इस तरीके का रिलेशनशिप जिसमें सी क्या है, कंसंट्रेशन है, ए क्या है, कांस्टेंट है, ये क्या है, मैक्सिमम वैल्यू जो आप जीरो कंसंट्रेशन पर पाएंगे। आप समझ सकते हैं ना, जब ये जीरो वैल्यू हो जाएगी, जब इसकी वैल्यू जीरो हो जाएगी तब जो मैक्सिमम आपको लैम्डा एम की वैल्यू मिलती है उसे लैम्डा एम इनफाइनाइट डाइल्यूशन या फिर limiting value of molar conductivity कहा जा सकता है। इस तरीके का रिलेशनशिप हम इस ग्राफिकल स्टडी से देख सकते हैं। इस ग्राफिकल स्टडी का क्या फायदा हुआ उसको अब हम यहां पर देखने की कोशिश कर सकते हैं। यही चीज मैंने आपको समझाने का प्रयास किया और अब यह देखने की कोशिश करेंगे आखिर क्या होता है जब डाइल्यूशन किया जाता है, कंडक्टिविटी कैसे घटती है और मोलर कंडक्टिविटी कैसे बढ़ती है डाइल्यूशन के साथ, उस चीज को समझने की कोशिश करेंगे। यहां पर यह फैक्ट्स बहुत आसान है समझना अगर हम एटॉमिक या पार्टिकल्स के लेवल पर इन इवेंट्स को होते हुए देखेंगे। मैंने आपको बता रखा है कंडक्टिविटी सेल के भीतर जब हम बात करते हैं तो कंडक्टिविटी जब बात होती है तो वो वॉल्यूम पर फोकस करती है, और जब मोलर कंडक्टिविटी की बात होती है तो वो मोल्स पर ज्यादा फोकस करती है, पार्टिकल्स के नंबर पर ज्यादा फोकस करती है। उस चीज को समझाते हुए मैं एक सिंप्लीफाइड आपको इमेजिनेशन कराने का प्रयास करूंगा। यहां पर देखिए, कल्पना करिए कंडक्टिविटी सेल की उस उन सारे इवेंट्स के बारे में जो पहले बात हो चुकी है। आप जानते हैं कंडक्टिविटी सेल होती है और दो तरीके के कंडक्टिविटी सेल के बारे में आप कल्पना करें। यहां पर एक कंडक्टिविटी सेल है जिसका मान लीजिए वॉल्यूम अगर हमने वन लीटर ले रखा है, वन लीटर का मतलब क्या, यहां पर लेंथ कुछ है, आप समझ सकते हैं ना, एल है, और ये है एरिया, आप जानते हैं ना ये क्या है, यहां पर दिया हुआ एरिया है आपको। अब यहां पर एरिया दिया हुआ है और ये लेंथ है, इनके बीच में हम एक वॉल्यूम के बारे में कल्पना करते हैं। आप इन सारी चीजों से सहमत हो होंगे। कंडक्टिविटी सेल के बारे में आपने स्टडी ऑलरेडी कर रखा है। जब हम इसे डाइल्यूट करते हैं, डाइल्यूट करते हैं तो क्या होता है, डाइल्यूट जब करेंगे तो कंडक्टिविटी सेल बड़े साइज का लेना होगा, उसमें वाटर मिला दिया गया है। अगर आप समझ लें डबल कैपेसिटी की हम बात कर रहे हैं, ये सारी चीजें इमेजिनेशन है। और हमने डाइल्यूशन करने के दौरान कंडक्टिविटी सेल का साइज डबल कर दिया, कैपेसिटी अब 2 लीटर का कर दिया है। आप समझें यहाँ पर लेंथ पहले के कंपैरिजन में 2L हो गया, एरिया 2A हो गया, मतलब सब कुछ आप समझ लें कुछ इस तरीके से अरेंज किया गया है कि अब इसका वॉल्यूम हमने 2 लीटर कर लिया। अगर पहले 1 लीटर था तो इसका टोटल वॉल्यूम अब 2 लीटर कर दिया गया। इससे फायदा क्या होगा, कंडक्टिविटी को आप पार्टिकल्स के लेवल पर समझ पाएंगे। मेरे कहने का मतलब क्या है, मोलर कंडक्टिविटी कैसे बढ़ेगा डाइल्यूशन से, उस चीज को यहां पर समझाने की कोशिश की जा रही है। चलिए करके देखते हैं। मान लीजिए हमने आपको बताया है कि मोल कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग एक मोल में कुछ पार्टिकल्स के नंबर के बारे में आइडिया लगता है। इस बात को कहने का मतलब क्या है, अभी थोड़ी देर में आपको समझ में आएगा। मैंने आपको बता रखा ना ऑलरेडी कि मोल्स, मोल किसके बारे में बताता है, मोल्स बताता है पार्टिकल्स के बारे में। और इसमें कल्पना करिए कि अगर हमने शुरुआती कंडीशन में 1 मोल लिया है, जिसको हमने 1 लीटर इस कंडक्टिविटी सेल में डिसॉल्व किया, उस इलेक्ट्रोलाइट को 1 लीटर में डिसॉल्व किया, आप ऐसी इमेजिनेशन करें 1 लीटर वॉल्यूम में डिसॉल्व किया गया है। और इस पूरे एक्सपेरिमेंट के दौरान सिंप्लीफाई करने के लिए आप कल्पना करें कि जो हमने 1 मोल लिया है उसमें 15 इलेक्ट्रोलाइट्स डाले हैं। वो वीक इलेक्ट्रोलाइट, आप ऐसे कल्पना करें वो वीक इलेक्ट्रोलाइट है जिसमें से 5 पार्टिकल्स जो इलेक्ट्रोलाइट्स के हैं वो आयोनाइज हुए और 10 जो हैं वो नॉन आयोनाइज रहे। तो इसमें एक बात तो समझ में आई, 5 आयोनाइज हो गए और 10 नॉन आयोनाइज रहे, ऐसा आप समझ सकते हैं। एक बात यहां पर क्लियर हो जाती है कि 1 लीटर में कितने पार्टिकल्स आयोनाइज आपको मिल रहे हैं, ये बात समझ में आ जाती है। दूसरा ये है कि हमने उसी को डाइल्यूट किया दूसरे कंडक्टिविटी सेल में, उसी 1 मोल के लिए एक्सपेरिमेंट करने के दौरान हमने डाइल्यूशन किया। अब 1 मोल को डिसॉल्व किया है 2 लीटर के भीतर। अब 2 लीटर में डिसॉल्व किया, यानी 1 मोल है तो 15 इलेक्ट्रोलाइट्स ही हमने डाले हैं, 15 इलेक्ट्रोलाइट्स वहां पर डाला है, तो वॉल्यूम अब डबल कर दिया गया है। आप देखिए वॉल्यूम डबल कर दिया गया है, मोल उतना ही है, लेकिन वॉल्यूम डबल किए जाने से अब इस वीक इलेक्ट्रोलाइट के 15 इलेक्ट्रोलाइट में से कल्पना करिए 8 पार्टिकल्स अब आयोनाइज हो जाए, यानी 8 पार्टिकल्स अगर आयोनाइज हो गए तो आपका वो कॉन्सेप्ट कि डाइल्यूशन की वजह से आयोनाइजेशन बढ़ता है वो भी समझ में आ जाता है। अब यहां पर हम कल्पना करेंगे कंडक्टिविटी और मोलर कंडक्टिविटी पर क्या फर्क पड़ेगा। मैं इस चीज को यहां पर जस्टिफाई करने की कोशिश करूंगा। देखिए होता क्या है कि यहां हमने 1 लीटर के भीतर अब पार्टिकल्स को कल्पना करना है। 1 लीटर में कितने पार्ट, कितने आयोनाइज्ड पार्टिकल्स हैं, 5, जबकि आप ओवरऑल यहां पर देख रहे हैं 2 लीटर में 8 पार्टिकल्स आयोनाइज हुए, ये बात एकदम ठीक है। और इसी को एक्सपैंड करते हुए अगर हम बात करें तो 1 लीटर में कितने पार्टिकल्स आयोनाइज होंगे उसको भी समझना होगा। और यही बात हमारे लिए मेन क्लू वाला पॉइंट बनेगा कंडक्टिविटी और मोलर कंडक्टिविटी को समझने में। तो यहां अब 1 लीटर के भीतर अगर आप कहें तो कितने पार्टिकल्स आयोनाइज्ड हो रहे हैं सेकंड कंडीशन में, सेकंड कंडीशन को टोटली डिफरेंट रखते हुए आपको समझना होगा। ये देखिए मैं इसलिए एक बॉर्डर लाइन बना दे रहा हूं ताकि समझना कंडीशंस मिक्स ना हो। पिछली कंडीशन से इसमें देखिए 2 लीटर किया गया, 8 पार्टिकल्स आयोनाइज हुए और 1 लीटर में अब यह रेशियो कितने का रह गया, 4 पार्टिकल्स के आयोनाइजेशन का रह गया। ध्यान से समझ लीजिए, जब हम बात करते हैं कंडक्टिविटी की तो वहां पर हमने क्या कहा था, वहां पर हमने कहा था किसी पर्टिकुलर वॉल्यूम में कितने पार्टिकल्स आयोनाइज्ड हैं। कंडक्टिविटी में क्या कहा था? Conductance of a unit volume, conductance of a unit volume is conductivity. याद है वो फार्मूला आपको, फार्मूला जो स्टार्टिंग में बताया था, conductance of a unit volume is called as conductivity. यहां पर देखिए ना, हमने इसी चीज को जो शुरुआत में बताने का प्रयास किया था, यहां conductance of a unit volume is known as conductivity. वही चीज अब नीचे की ओर देख रहे हैं और उस आधार पर अगर कहें तो शुरुआती दौर में वन लीटर वॉल्यूम में आयोनाइजेशन के लिए फाइव आयंस हमारे पास अवेलेबल है, आयोनाइज्ड होने के बाद फाइव पार्टिकल्स अवेलेबल हैं, जबकि आप सेकंड कंडीशन में देखेंगे तो वन लीटर में फोर पार्टिकल्स ही आयोनाइज्ड मिलेंगे। इसका मतलब यह है कि जब आप डाइल्यूट कर रहे हैं तो यूनिट वॉल्यूम में आयोनाइज्ड जो पार्टिकल्स हैं वो घट जा रहे हैं। आप देख पा रहे हैं ना, पहले क्या था, हमें फिफ्टीन पार्टिकल्स में से पांच, फिफ्टीन पार्टिकल्स में से एट, हमें उससे मतलब नहीं है, हमें मतलब है वन लीटर में या वन यूनिट वॉल्यूम में कितने पार्टिकल्स आयोनाइज्ड हैं। पहले कंडीशन में पांच थे आयोनाइज्ड पार्टिकल्स, अब डाइल्यूशन के बाद ए फोर पार्टिकल्स रह गए हैं आयोनाइज्ड, इसलिए कंडक्टिविटी डिक्रीज हो जाती। आप इस बात को समझें और इस चीज को याद रखना है, चूंकि यहां पर हमारा रिलेशनशिप वन लीटर वन लीटर के टर्म्स में होता है, इसलिए कंडक्टिविटी क्या हुआ, कंडक्टिविटी डिक्रीज कर जाती है। कब? डाइल्यूट किए जाने पर। जबकि इसके अपोजिट जब हम बात करते हैं यहां पर मोलर कंडक्टिविटी की, तो मोलर कंडक्टिविटी का मेन फोकस रहता है इलेक्ट्रोलाइट्स के नंबर पर। मोलर कंडक्टिविटी का किस पर फोकस रहेगा? इलेक्ट्रोलाइट्स के नंबर पर। शुरुआती दौर में केवल फाइव पार्टिकल्स आयोनाइज हुए थे, बाद में डाइल्यूट किए जाने पर एट पार्टिकल्स आयोनाइज हो गए। चूंकि डाइल्यूशन के बाद आयोनाइजेशन बढ़ गया, डाइल्यूशन के बाद क्या हुआ, आयोनाइजेशन बढ़ गया, आयोनाइजेशन बढ़ गया, आयोनाइज्ड पार्टिकल्स जो वन मोल क्वांटिटी पर फोकस होता है, चूंकि वन मोल में अब आयंस बढ़ गए हैं, इस वजह से आप कह सकते हैं डाइल्यूशन के बाद मोलर कंडक्टिविटी की वैल्यू क्या होती है, राइज कर जाती है। डाइल्यूशन के बाद क्या होता है, मोलर कंडक्टिविटी की वैल्यू बढ़ती है, ऐसा आप अनुमान लगा सकते हैं। तो मोलर कंडक्टिविटी बढ़ा कब? डाइल्यूशन के बाद, जबकि कंडक्टिविटी की वैल्यू घट गई। ये अल्टीमेट हमारा कंक्लूजन बनकर के आता है। तो कंडक्टिविटी घटती है, मोलर कंडक्टिविटी बढ़ती है। इसको डिजिटल लेवल पर मैंने बहुत अच्छे तरीके से अपनी किताब में समझाने का प्रयास किया। स्लाइड पर देखेंगे और समझने की कोशिश करेंगे इन सारी घटनाओं के पीछे फैक्ट्स क्या हैं, उनको देखने की कोशिश करेंगे। तो फैक्ट्स बिहाइंड दिस स्टडी, कैसे कंडक्टिविटी की वैल्यू डाइल्यूशन के साथ घटती है, उसको देखने की कोशिश करेंगे। तो इसके लिए एक सिंप्लीफाइड इमेज देखने की कोशिश करिए और स्लाइड पर हमने उसको बनाने का प्रयास किया है। आप देखें इस इमेज में हमने यह दिखाने की कोशिश किया वही बात कि जब कभी भी हमने 15 पार्टिकल्स को 1 लीटर में आयोनाइज किया, डिसॉल्व किया है और 1 मोल में कल्पना करने की कोशिश किया 15 पार्टिकल्स हमने डाला है, 1 लीटर 1 मोल 15 पार्टिकल्स उसके भीतर हैं। और आप ये कल्पना करें कि उस 15 में से 5 पार्टिकल्स, 15 में से 5 पार्टिकल्स आयोनाइज हुए 1 मोल इलेक्ट्रोलाइट के 1 लीटर में डिसॉल्व किए जाने पर, और इस दौरान जो 1 लीटर में 5 पार्टिकल्स जो आयोनाइज्ड हैं वही अपना कंडक्टेंस दर्शाएंगे और उन्हीं की वजह से कंडक्टिविटी या मोलर कंडक्टिविटी के बारे में आप अनुमान लगा सकते हैं। मेरी बात समझ रहे ना, जो 5 आयोनाइज्ड पार्टिकल्स हैं उन्हीं की वजह से कंडक्टिविटी या मोलर कंडक्टिविटी के बारे में आप अनुमान लगा सकते हैं। अब होगा क्या, यहां पर देखिए, चूंकि कंडक्टिविटी आप समझ सकते हैं ना, यहां पर लीटर वॉल्यूम के टर्म्स में कहा गया है, इसलिए यहां पर कंडक्टेंस जो कंडक्टिविटी के बारे में कहा जा सकता है, जो कंडक्टेंस 5 पार्टिकल्स की वजह से मिल रहा है, उसके बारे में आप अनुमान लगाएंगे। बदली हुई कंडीशन में जब हमने वॉल्यूम डबल कर दिया, वॉल्यूम डबल कर दिया, मैंने आपको जो अगली कंडीशन बताई थी, कल्पना करिए कि वॉल्यूम को बढ़ा दिया गया है, तो जो इलेक्ट्रोलाइट्स हैं, जो 15 इलेक्ट्रोलाइट्स के पार्टिकल्स हैं, उनमें से अब आयोनाइजेशन के चांसेस बढ़ जाएंगे। कल्पना करिए पॉइंट नंबर 2 पर चलिए और अब 8 टोटल पार्टिकल्स आयोनाइज हो गए 1 मोल ऑफ इलेक्ट्रोलाइट्स के। इसका मतलब क्या हुआ, आयोनाइजेशन बढ़ गया है, अब 8 पार्टिकल्स आयोनाइज हो रहे हैं। इस बारे में आप अनुमान लगा सकते हैं। मैंने बताया वॉल्यूम डबल किया गया है इसलिए आयोनाइजेशन बढ़ा है। कंडक्टिविटी चूंकि पर यूनिट वॉल्यूम की बात करता है, इसलिए अब पर यूनिट वॉल्यूम में 4 आयोनाइज्ड पार्टिकल्स ही रह गए हैं, इसलिए कंडक्टिविटी घटती है। लेकिन मोलर कंडक्टिविटी चूंकि मोल में कितने आयोनाइज हुए हैं, एक मोल में अब 8 पार्टिकल्स आयोनाइज हो गए, इसलिए मोलर कंडक्टिविटी की वैल्यू बढ़ जाएगी। यह चीज मैंने यहां पर एक डिजिटल लेवल पर आपको अपनी किताब में एक हाइपोथेटिकल वैल्यू की मदद से समझाने की कोशिश किया है। मोलर कंडक्टिविटी की वैल्यू बढ़ती है, कंडक्टिविटी की वैल्यू घटती है, डाइल्यूशन का ऐसा इफेक्ट मैंने यहां पर आपको दर्शाने का प्रयास किया है।